हमारा टॉपिक है work done by gravitational field. तो ग्रेविटेशनल फील्ड को समझते हैं, ग्रेविटेशनल फील्ड क्या होती है। आपने सिर्फ ये याद रखना है, ग्रेविटेशनल फील्ड को वो जगह होती है जहाँ पर हम ग्रेविटी को फील कर सकें। Where gravity is felt is called gravitational field. अब ग्रेविटी क्या होती है, ये आप मेरे पास एक ऑब्जेक्ट देख रहे हैं, इसको अगर हम यहाँ से रिलीज करें तो ये नीचे गिर जाएगा because of gravity, gravity की वजह से। अब वो फोर्स जो इसे नीचे की तरफ लेके आई वो ग्रेविटेशनल थी। हमें न्यूटन के सेकंड लॉ ऑफ मोशन से पता है F is equals to M A, और हमें ये भी पता है कि ग्रेविटी अपनी तरफ किसी भी ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करे तो उसके ऊपर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन लगती है। तो हमारा फॉर्मूला बनेगा F is equals to M G, क्योंकि अब acceleration constant nine point eight metre per second square है। हमें एक और चीज़ पता है, बड़ी डिटेल में हम बार बार पढ़ चुके हैं, work is equals to F D. इस केस में F M G है तो हम एम जी लिख देंगे, D जो है वो डिस्टेंस है, जहाँ से ये ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ ट्रेवल किया इसने, इसकी हाइट थी जहाँ, या ये नीचे गिरा, ये H work done जो है वो हो गया एम जी एच। अब अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को उठाकर वापस इस साइड पर लेकर आऊँ तो मैंने इस पर काम किया, वर्क डन किया। इस केस में वर्क डन पॉजिटिव था क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ग्रेविटी की थी और जो डिस्प्लेसमेंट था, जो डिस्टेंस उसने ट्रैवल किया, उसकी डायरेक्शन भी फोर्स की डायरेक्शन में थी। इस केस में वर्क डन नेगेटिव है क्योंकि फोर्स इसे नीचे की तरफ लाना चाह रही है और हम इसे डिस्प्लेस कर रहे हैं ऊपर की तरफ। इसी बात को मैथमेटिकली प्रूव करते हैं। Work done F D cos of theta होता है, जिस केस में फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों सेम डायरेक्शन में है। या
अगर आप ये लेक्चर कंप्लीट देखना चाहते हैं so please go to Google Play Store and download करें app Hippo E learning program और सब Lectures फ्री में देखिए। इसके साथ साथ अपने फ्रेंड्स और क्लास फेलोज को भी ये ऐप रिकमेंड करें and don't forget to subscribe this channel for more updates.